Hello friends, most welcome. आज मैं आपको बहुत ही सुंदर और सिंपल सा ब्लाउज डिज़ाइन बताने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें, और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो ये नाप देख लें एक बार, ये चौदह इंच है यानी तेरह इंच ब्लाउज़ बनेगा इससे। और चेस्ट है यहाँ पर नौ इंच यानी ये वन फोर्थ है, थर्टी सिक्स इंच। और यहाँ पर शोल्डर लिया है मैंने साढ़े पाँच इंच। आपको आर्म होल वाली लाइन भी बता देती हूँ, ये छः इंच पर मैंने आर्म होल वाली लाइन खींची और उसको गोलाई दिया है। अब यहाँ लेते हैं हम अपने गले की लेंथ, यानी कि साढ़े दस इंच लिया है मैंने लंबाई में इसको, और ऊपर से लिया है मैंने इसे पौने तीन इंच। और इस तरह का सिंपल राउंड नेक हमें इसमें ड्रॉ करना है। थोड़ा सा चौड़ाई नीचे से बढ़ाई हुई है, ऊपर मैंने पौने तीन लिया, नीचे पौने तीन नहीं है, थोड़ा सा चौड़ाई में लिया हुआ है। तो ये सिंपल सा गला जो है वो इसमें हमें ड्रॉ करना है। यहाँ से हम इसे दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। आप चाहे तो पीछे हुक भी बना सकते हैं इस ब्लाउज़ में। और इसी अस्तर के नाप से हमें साड़ी वाला पीस भी कट करना है। तो अब हम सबसे पहले नीचे की तरफ सिलाई लगाएंगे आधा इंच। दोनों हिस्सों को आप एक साथ में जोड़ें ताकि एक ही दिशा के दोनों हिस्से नहीं बन जाएं। ये जैसे मैंने रख लिए हैं। और उसके बाद हमें फोल्ड करना है, इसलिए अस्तर पर एक सिलाई लगानी है और चारों तरफ को इसको अटैच कर लेना है अस्तर के साथ में। इसी तरह से हमें दूसरा हिस्सा भी तैयार कर लेना है, अटैच कर लेना है। और अब हमें लगानी है पाइपिंग। तो ये मैंने ओरेब ली है एक इंच में, और इस ओरेब को आपको खींचते हुए लगाना है। अब लगाने से पहले हम इसे आधा इंच फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद आसानी से हम जितनी चाहे पाइपिंग लगा सकते हैं।
तो ये दोनों हिस्से में हमें इसी तरह पाइपिंग लगानी है। अब इन दोनों हिस्सों को हम अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लेंगे ढाई इंच की पट्टी। तो ये बीच में से हमने अटैच कर लिया। अब हमें बुकरम कटिंग करनी है पत्ती के आकार में, पत्ती के शेप में। तो ये बुकरम ले रही हूँ मैं ढाई इंच लंबाई में, डबल फोल्ड किया है मैंने, और यहाँ इसकी चौड़ाई जो है वो एक इंच। ये देखिए इस तरह की पत्ती हमने कटिंग की है और ये पत्तियाँ चाहिए हमें आठ, और उसे हम कपड़े पर रखकर प्रेस से चिपका लेंगे, जैसे मैंने ये चिपका ली है। आप चाहे तो सिलाई भी लगा सकते हैं, अगर प्रेस से नहीं चिपका रहे हैं आप तो सिलाई से अटैच कर सकते हैं कपड़े के साथ में जिस पर आपको बनानी है। चारों तरफ से एक्स्ट्रा कपड़ा हटा लेंगे। अब ये है मेरे पास ओरेब, तो यहाँ इस पत्ती को हमें चारों तरफ से ओरेब से पाइपिंग लगानी है। अब यहाँ पर पत्ती छोटी सी है और हमें फोल्ड भी करनी है, इसलिए आप ओरेब को बिल्कुल नहीं खींचे, उसको जितना लूज़ रख सकते हैं उतना लूज़ रखेंगे तो फोल्ड आसानी से होगी। और नीचे की साइड से हमें इस पाइपिंग को पलटना भी नहीं है क्योंकि ये अटैच होने वाला है। तो सिंपली सिर्फ फोल्ड करके आपको उसको लगा लेना है। तो इसी तरह से हमें ये सारी पत्तियाँ तैयार कर लेनी है और ये इसे इस तरह से हमें लगाना है। ये फर्स्ट पत्ती मैंने अटैच कर ली, दूसरे का थोड़ा सा सिरा इसके अंदर रखते हुए दूसरी, और ये चारों पत्तियाँ हमें थोड़े से हल्के से राउंड शेप में इस तरह से लगानी है।
तो ये एक साइड हो जाएगी, दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से इसी गैप में ये पत्तियाँ लगानी है। उसके बाद डाट लगा लेनी है हमें इस डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही। और अब अगर आपके पास बटन है तो इस तरह से एक एक बटन आप लगा सकते हैं, तो ये डिज़ाइन और भी अच्छा सा लुक देगी। और ये इतनी इजी डिज़ाइन है कि बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। और पाइपिंग से जो भी डिज़ाइन बनती है उसकी फिटिंग भी काफ़ी अच्छी आती है, शरीर से ये ब्लाउज़ चिपका रहता है बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.